तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है, what does a neuron look like. तो न्यूरॉन यहाँ पे किसके जैसा दिखता है, इसके यहाँ पे क्या फंक्शन है, वो भी हम यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या करना है, न्यूरॉन का डायग्राम बना लेना है, जिससे कि हमें यहाँ पे ज़्यादा मार्क्स मिल सकें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे न्यूरॉन का डायग्राम बना लेंगे। तो ये मैं यहाँ पे बना लेता हूँ न्यूरॉन का डायग्राम। कुछ न्यूरॉन हमारा इस प्रकार ही दिखता है और उसके बाद यहाँ पे हमारा यहाँ पे क्या होता है, एक लंबी फाइबर जाती है जिसको हम यहाँ पे एक्सोन बोलते हैं। इसके अंदर से हमारे यहाँ पे क्या जाएगी, एक्सोन फाइबर जाएगी। और उसके बाद यहाँ पे नीचे से क्या होगा, नर्व एंडिंग निकल जाएगा और यहाँ पे इसको बोल सकते हैं टर्मिनल ब्रांचेस। तो ये हमारे यहाँ पे नर्व एंडिंग बोल सकते हैं या टर्मिनल ब्रांचेस बोल सकते हैं। और यहाँ पे छोटे-छोटे फाइबर्स निकलेंगे जिनको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, डेंड्राइट्स बोलते हैं। तो यहाँ से छोटे-छोटे फाइबर निकाल देना है और उसके बाद यहाँ पे बीच में न्यूक्लियस होगा और ये साइड साइड में हमारे यहाँ पे क्या होगा, साइटोप्लाज्म होगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये हमारे यहाँ पे क्या है, साइटोप्लाज्म है। और इसको हम यहाँ पे पूरे को क्या बोल सकते हैं, सेल बॉडी बोल सकते हैं। छोटे वाले नर्व फाइबर को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, डेंड्राइट्स बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारा बीच में सबसे बड़ी फाइबर क्या होती है, एक्सोन होती है, जो कि यहाँ पे मेलिन शीथ से कवर होती है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ किससे कवर होती है, मेलिन शीथ से कवर होती है। तो हमने यहाँ पे cytoplasm, cell body, dendrites, axon ये सब हमने लिख लिया है। अब यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं स्टेटमेंट में क्या लिखा है। तो जो यहाँ पे न्यूरॉन और नर्व सेल है, ये हमारा एक तरह का क्या है, नर्वस tissue है, जो कि यहाँ पे किससे कनेक्टेड रहते हैं, ब्रेन से, स्पाइनल कॉर्ड से एंड नर्व सेल से, जो कि यहाँ पे इलेक्ट्रिकल इंपल्स जो हमारी बॉडी में जनरेट होती है उसके जरिए यहाँ पे क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह मैसेज को ट्रांसफ़र करते हैं। तो न्यूरॉन में हमारे यहाँ पे क्या क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं था, बीच में हमारे यहाँ पे क्या आ जाएगा, न्यूक्लियस आ जाएगा। उसके बाद हमारे यहाँ पे साइटोप्लाज्म होते हैं और यहाँ पे क्या होती है, लॉन्ग एंड थिन फाइबर्स होते हैं, जैसे कि हमारे यहाँ पे क्या हो गया, डेंड्राइट्स हो गए एंड एक्सॉन हो गए। एंड ये हमारा लास्ट में हमारा क्या था, नर्व एंडिंग था, ये हमारा यहाँ पे नर्व एंडिंग आ जाएगा। तो हर एक न्यूरॉन में एक सिंगल फाइबर होती है जो कि सबसे बड़ी होती है, उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, एक्सॉन बोलते हैं। और जो छोटी छोटी फाइबर्स होती है, काफ़ी होती हैं, वो हमारे यहाँ पे क्या होती है, डेंड्राइट्स होती है। जैसे कि इन्वायरमेंटल चेंजेस या हमारे सराउंडिंग से कोई रिस्पॉन्स मिला, रिस्पॉन्स मतलब जैसे कि हमने किसी गर्म तवे पे हाथ रख दिया, तो उसके बाद वहाँ पे क्या होगा, एक तरह के इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट होगी, जो कि यहाँ पे सबसे पहले कौन कैप्चर करेगा, डेंड्राइट्स कैप्चर करेगा। उसके बाद डेंड्राइट से होते हुए एक्सोन से जाते हुए कहाँ पर जाएगी, नर्व एंडिंग पे। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ और पता होनी चाहिए कि दो नर्व के बीच में यहाँ पे छोटा सा गैप होता है, जिसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, स्नैप्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं यहाँ पे, स्नैप्स जंक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्नैप्स जंक्शन बोलते हैं। जब इलेक्ट्रिकल इंपल्स यहाँ से आती है तो बीच में छोटा सा गैप होता है, उसके बाद दूसरा न्यूरॉन यहाँ पे अटैच होता है, तो इसके बीच में केमिकल कंपोजिशन जाता है जिससे कि इलेक्ट्रिकल इंपल्स आपस में कनेक्टेड रहती है एंड इसके बाद यहाँ पे ऐसे ही ट्रांसफर होता रहता है। तो इलेक्ट्रिकल इंपल्स जब तक रहता है जब तक हम वहाँ पे रिस्पॉन्स ना करें। तो आपको यहाँ पे पता चल गया होगा न्यूरॉन किसके जैसे दिखता है और इसके फंक्शन के बारे में भी हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।